नमस्कार दोस्तों, हमेशा यही देखा जाता है कि बॉलीवुड में लोग करियर ना बना पाने पर दूसरी राह पकड़ लेते हैं। मेल स्ट्रगलर गलत धंधों में घुस जाते हैं और फीमेल एक्ट्रेस थोड़ी सी पॉपुलर होकर किसी अमीर इंसान से शादी कर लेती है। यही रिवाज है इस बॉलीवुड का। मैं आज जिस एक्ट्रेस की बात करूंगा, ये एक फेमस एक्ट्रेस रही हैं, लेकिन हिंदी में बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं हो पाई। कुछ ही फिल्मों के बाद साउथ चली गई, वहाँ काफ़ी फिल्में की, लेकिन बहुत ज़्यादा नाम वहाँ भी नहीं हो पाया। ये एक्ट्रेस है जेनेलिया डिसूजा। जेनेलिया आज रितेश देशमुख की वाइफ है और दो बच्चों की माँ है और पूरे बॉलीवुड में उसका दबदबा भी है, क्योंकि जेनेलिया एक राजनीतिक परिवार की बहू है। जेनेलिया आज अपनी लाइफ में सेटल्ड है और कभी-कभी वो फिल्मों में भी काम कर लेती है, लेकिन फुल टाइम वो एक मैरिड वुमन है। कैसा रहा जेनेलिया का यहाँ तक का सफ़र और क्यों बॉलीवुड के लोगों से अभी तक इतना याराना है, इसी पर बात करेंगे आज की इस video में। जेनेलिया का जन्म हुआ था 5 अगस्त उन्नीस सौ सतासी को मुंबई, महाराष्ट्र में। जेनेलिया के पिता टाटा कंसल्टेंसी में एक सीनियर ऑफिसर हैं और माँ फार्मा एमएनसी कंपनी में एमडी थी। माँ ने जेनेलिया को करियर में सपोर्ट करने के लिए अपनी जॉब छोड़ दी थी। जेनेलिया का एक भाई भी है जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में काम करता है। जेनेलिया ने अपनी स्कूलिंग बांद्रा से ही पूरी की और फिर ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लिया। कॉलेज के समय से ही जेनेलिया को एक्टिंग का भूत सवार हो गया और उसने कुछ जगह पर ऑडिशन भी दे दिए। फिल्मों में इंटरेस्ट आने का एक कारण ये भी था कि जेनेलिया 15 वर्ष की एज से ही मॉडलिंग करने लगी थी, लेकिन वो सिर्फ पार्ट टाइम थी। अपनी ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में इसे पहली फिल्म मिल गई। फिल्म का नाम था तुझे मेरी कसम, जो कि साल 2003 में आई थी। इस फिल्म में रितेश देशमुख ने इसके साथ में लीड रोल प्ले किया था और ये रितेश की इसके साथ में डेब्यू फिल्म थी। फिल्म की शूटिंग खत्म करके ये अपनी स्टडी करने लगी। फाइनल के एग्जाम से जस्ट पहले इसे पार्कर पेन की एक एड मिली, जो कि अमिताभ बच्चन के साथ में शूट होनी थी, लेकिन इसने उस एड को करने से मना कर दिया क्योंकि दो दिन के बाद में इसका एग्जाम था। लेकिन डायरेक्टर ने शूटिंग का टाइम इसके अकॉर्डिंग रखा और इसने वो शूट किया। वो एड उस समय काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। फाइनल एग्जाम के दौरान ही इसकी पहली फिल्म तुझे मेरी कसम भी रिलीज हो गई, लेकिन ये फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप हो गई। इस फिल्म के बाद में इसने एक दो टीवी एड्स और किए, लेकिन हिंदी फिल्म का ऑफर इसको नहीं आया, तो इसने तमिल और तेलुगु में भी जाके डेब्यू कर लिया। उसी दौरान इसे इसकी दूसरी हिंदी फिल्म मस्ती मिली।
इसमें कई एक्टर्स थे, लेकिन रितेश देशमुख भी लीड रोल में था। मस्ती एक मल्टी स्टारर मूवी थी और सक्सेस भी हुई थी, लेकिन इस फिल्म के बाद में जेनेलिया को बॉलीवुड से किसी और फिल्म का ऑफर नहीं आया। और इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि इसका अफेयर रितेश देशमुख के साथ में चलना शुरू हो गया था और कोई भी फिल्म मेकर इससे हल चलवाने को नहीं कह सकता था। दरअसल पहले फिल्म तुझे मेरी कसम के सेट पर जब रितेश और जेनेलिया मिले तो उस समय जेनेलिया सिर्फ 16 साल की थी और रितेश की उम्र थी उस समय 25 साल। वहाँ इन दोनों की दोस्ती हुई और फिल्म मस्ती के सेट पर आते आते दोनों ने एक दूसरे की सवारी का वादा कर लिया। ये दोनों शुरू से ही अपने अफेयर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस होते चले गए, लेकिन उस समय ना तो रितेश बहुत बड़ा एक्टर था और ना ही जेनेलिया बहुत ज़्यादा फेमस थी। इनकी चर्चा भी उस समय बहुत ज़्यादा नहीं होती थी। फिल्म मस्ती के बाद जेनेलिया ने साउथ की फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। 2004 से 2008 तक साउथ की सभी भाषाओं में इसने लगातार काम किया और थोड़ा बहुत नाम भी कमाया। साल 2008 में फिल्म रेडी में जेनेलिया का नाम तेलुगु एक्टर राम के साथ में जोड़ा गया, जो कि साउथ की मूवी थी। तब कहा गया कि रितेश के साथ में इसका ब्रेकअप हो गया है, लेकिन बाद में वो सिर्फ अफवाह निकली क्योंकि रितेश और जेनेलिया का रिश्ता अभी भी चल रहा था। साल 2008 में इसने दो हिंदी फिल्मों में काम किया। मेरे बाप पहले आप नाम से एक फिल्म आई थी जो कि बुरी तरह से फ्लॉप थी, और दूसरी फिल्म थी जाने तू या जाने ना। जाने तू या जाने ना में आमिर खान के भांजे इमरान खान ने डेब्यू किया था। जेनेलिया की उस सक्सेस मूवी के बाद इसे हिंदी फिल्मों के ऑफर आएंगे ऐसा सोचा गया था, लेकिन इस फिल्म के बाद में इसको ऑफर नहीं आए और उसका कारण यही था कि ये फिल्मों में बहुत ज़्यादा बोल्ड सीन नहीं देना चाहती थी। और हिंदी फिल्में एक्ट्रेस अगर अपनी दुकान का सामान ना दिखाए तो फिर एक्ट्रेस कितनी भी सुंदर हो या टैलेंटेड हो, उसका फिल्मी सफ़र बहुत ज़्यादा लंबा नहीं चल पाता है। ऐसा भी नहीं है कि जेनेलिया ने कभी सामान दिखाने की कोशिश नहीं की। एक मैगजीन के लिए जेनेलिया ने बिकनी में फ़ोटोशूट कराया तो चारों तरफ उसकी चर्चा होने लगी, क्योंकि जेनेलिया से ये उम्मीद किसी ने नहीं की थी। इसके अलावा इसकी एक फिल्म आई थी फोर्स। फोर्स मूवी के दौरान भी इसने पर्दा हटाने की कोशिश की, लेकिन हटा नहीं पाई। और इन दोनों ही इंसिडेंट के दौरान रितेश और इसके बीच में विवाद भी हो गया था, लेकिन जेनेलिया ने करियर का हवाला देकर बात शांत कर दी। इसके बाद रितेश को लगा कि लड़की के पर निकलने लगे हैं और इसे भी जो है अब दाल की जगह बिरयानी खाने का मन हो रहा है, तो रितेश ने साल 2012 में इससे शादी कर ली। शादी के बाद इसमें ड्रास्टिक चेंज आया और इसने कुछ साल तक अपने आप को लो प्रोफाइल रखा।
इसके दो बच्चे हुए और उसके बाद एज ए प्रोड्यूसर भी इसका नाम कभी-कभी सामने आने लगा। इसने तो फिल्मों में काम करना पूरी तरह से बंद कर दिया था, लेकिन खुद रितेश का करियर भी ऐसे ही झटके लग लग के चलता रहता था। ये बात जेनेलिया भी जानती थी, तो इसने साल 2014 में एक मराठी फिल्म बनाई। फिल्म का नाम था लय भारी। इसमें रितेश देशमुख लीड रोल में था और उसके साथ में थे शरद केलकर, राधिका आप्टे और अदिति पोहनकर। फिल्म 8 करोड़ में बनाई गई और फिल्म ने 35 करोड़ की भारी भरकम कमाई की। मराठी फिल्मों में 8 करोड़ का बजट बहुत अच्छा बजट माना जाता है और 35 करोड़ का कलेक्शन फिल्म का एक अचीवमेंट होता है। इस फिल्म में जेनेलिया मुख्य प्रोड्यूसर थी। इसके अलावा इसने अपने पति रितेश के लिए एक और फिल्म बनाई थी जो कि मराठी में ही थी और उसका नाम था मौली। ये भी एक सक्सेस मूवी थी। जेनेलिया साल दो साल में अब सिर्फ प्रोड्यूसर बनकर या छोटे मोटे रोल में ही नजर आती है। अभी भी इसकी एक मराठी, एक हिंदी और एक तेलुगु कन्नड़ा बाइलिंगुअल मूवी आ रही है। जेनेलिया फिल्मों में बहुत सक्सेस नहीं रही। वो रितेश से उम्र में 9 साल छोटी भी है। बॉलीवुड में उसकी काफ़ी पहुंच है, लेकिन उसने शादी के बाद अपने आप को पूरी तरह से एक फैमिली विमन के रूप में ढाल लिया। ऐसा नहीं है कि इसने बॉलीवुड या फिल्मी दुनिया से अपने आप को पूरी तरह से अलग कर लिया हो, नहीं, वो आज भी ऑलमोस्ट सभी एक्टिव कलाकारों के संपर्क में रहती है, पार्टियों में जाती है और पार्टियों में हर जगह ये नज़र भी आती है। अभी कुछ समय पहले चुलमान दादू के साथ में इसका एक पार्टी डांस काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हुआ था, लेकिन वो जेनेलिया का खुद का कॉन्टैक्ट बेस नहीं है। वो रितेश देशमुख के परिवार की पावर और पकड़ का नतीजा है। रितेश देशमुख के पिता लेट विलासराव देशमुख दो बार कांग्रेस पार्टी से महाराष्ट्र के सीएम रह चुके थे। इसके अलावा वो कैबिनेट मंत्री भी रहे थे। यही नहीं, रितेश का जो बड़ा भाई है अमित देशमुख, वो भी महाराष्ट्र सरकार में 2019 से 2022 तक कैबिनेट मंत्री रह चुका है। वो 2009 से अभी तक लगातार एमएलए है। रितेश का एक दूसरा भाई भी है धीरज। धीरज भी एक एमएलए है और राजनीति में एक्टिव भी है। यानी रितेश का पूरा परिवार महाराष्ट्र में एक बड़ी पहुंच और पावर रखता है, तो उससे जेनेलिया की बॉलीवुड में अभी भी पकड़ बनी हुई है। लेकिन ये जेनेलिया की समझदारी कहेंगे कि वो शादी के बाद एक मैरिड लाइफ को एंजॉय कर रही है और फालतू की पब्लिसिटी व फिल्मी करियर का मोह छोड़कर परिवार की तरफ पूरी तरह से ध्यान दे रही है। जेनेलिया और रितेश के बीच में भी एक अच्छी बॉन्डिंग देखने को मिलती है और यही कारण है कि ये 10 साल के बाद भी मैरिड लाइफ में खुश हैं। जेनेलिया की इस video में अभी के लिए इतना ही। जल्दी मिलता हूँ अगली video में। जय हिंद, जय राम जी की।